नमस्कार, जोहार, मैं याचना जायसवाल, आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की झारखंड की तमाम बड़ी खबरों को।
चतरा में टीएसपीसी उग्रवादियों का तांडव, दो पोकलेन फूके, मुंशी मजदूरों को पीटा। झारखंड में उग्रवादियों ने एक बार फिर हमला बोला है। तृतीय सम्मेलन प्रस्तुति कमेटी टीएसपीसी के उग्रवादियों ने पत्थर खदान पर हमला किया। खदान में खड़ी दो पोकलेन मशीनों को जला दिया, जबकि वहां मजदूर मुंशी और मजदूरों के साथ मारपीट की। मंगलवार को पुलिस ने यह जानकारी दी। पुलिस ने कहा कि क्षेत्र की घेराबंदी करके उग्रवादियों की तलाश की जा रही है। मामले की जांच शुरू कर दी गई है। उग्रवादियों ने इस बार झारखंड बिहार सीमा पर स्थित चतरा जिले को निशाना बनाया है। जिले के हटनगंज थाना क्षेत्र के तिन्हेत पंचायत के लूटा गांव में एक पत्थर खदान है। इस खदान में सोमवार की रात को टीएसपीसी के उग्रवादियों ने दो पोकलेन मशीनों को आग के हवाले कर दिया। मुंशी अजीब यादव व मजदूरों के साथ मारपीट की। पुलिस ने कहा कि लेवी नहीं देने की वजह से उग्रवादियों ने घटना का अंजाम दिया। ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि घटना की सूचना मिलने के बाद पुलिस ने इलाके की घेराबंदी, सर्च ऑपरेशन चलाया जा रहा है। घटना से मजदूरों में भय का माहौल है। कहा जा रहा है कि टीएसपीसी के हीरेंद्र दस्ते ने घटना को अंजाम दिया है। हालांकि इसकी आधिकारिक पुष्टि नहीं हुई है। खबर है कि हजारीबाग निवासी राम लखन मेहता ने मां कालेश्वरी इंटरप्राइजेज स्टोन माइंस पर उग्रवादियों ने हमला किया है। पुलिस ने मजदूरों से घटना की जानकारी लेकर अभियान तेज कर दिया है। घायल मुंशी का इलाज सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में किया गया। जानकारी के अनुसार नौ दस हथियारबंद उग्रवादी लूट माइंस पहुंचे और मशीन और मजदूरों को कब्जे में लेकर मारपीट की। पोकलेन मशीन को जला दिया। चेतावनी दी कि बिना आदेश के काम शुरू किया तो इसका अंजाम गंभीरपूर्ण होगा। झारखंड में कोहरे और शीतलहर का येलो अलर्ट। उत्तर पश्चिमी से आ रही हवाओं ने बढ़ाई कनकनी। न्यूनतम तापमान में सात डिग्री की गिरावट। राजधानी रांची सहित पूरे झारखंड में शीतलहर का कहर जारी है। वहीं कई जिलों में कोहरा भी सुबह सुबह छा रहा है। आना यह है कि दो दिन पहले हुई बूंदाबांदी में कोहरा भी छा रहा है। वहीं बादल छटने के साथ ही ठंड का असर भी बढ़ रहा है। मौसम विज्ञान केंद्र रांची के मुताबिक न्यूनतम तापमान में सात डिग्री तक की गिरावट आई है। अगले चार दिन तक कनकनी का असर बरकरार रहने वाला है। मौसम विज्ञान केंद्र की माने तो उत्तर पश्चिमी दिशा से आ रही ठंडी हवा की वजह से यह परिवर्तन देखने को मिल रहा है। है रांची सहित पूरे राज्य में कनकनी की कहर को देखते हुए मौसम विज्ञान केंद्र रांची ने येलो अलर्ट जारी किया है। अगले सुबह और शाम ढलते ही कनकनी अपना असर दिखाना शुरू कर देती है। इस वजह से लोगों का सुबह और शाम देर शाम घर से बाहर निकलना दुर्लभ हो गया है। बढ़ते ठंड को देखते हुए राज्य सरकार ने भी स्कूल के समय में भी बदलाव कर दिया है।
25 जनवरी तक केजी से पांचवी तक के क्लास सुबह 10 से दोपहर 2 बजे तक चल रहे हैं। वहीं क्लास 6 से बारहवीं तक की स्कूल सुबह 9 बजे से 3 बजे तक चल रहा है। मौसम विज्ञान केंद्र रांची के सीनियर मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया कि कोहरे का असर राज्य के कई जिलों में रहने वाला है। सुबह सुबह विजिबिलिटी काफी कम रहने वाला है। ऐसा अगले तीन से चार दिनों तक रहेगा। ऐसे में सुबह सुबह सफर करने वाले लोगों को विजिबिलिटी क्लियर होने के बाद निकलने की सलाह दी जाती है। उन्होंने बताया कि देवघर, दुमका, गोंडा, पाकुड़, गिरिडीह, जामताड़ा, साहिबगंज, पूर्व और पश्चिमी सिंहभूम, सिमडेगा, सरायकेला, खरसावां, रांची, रामगढ़, हजारीबाग, गुमला, बोकारो और खूंटी में कोहरे का असर देखने को मिलेगा। लोहरदगा में कैरो में दो पक्षों के बीच तनाव, गाना बजाने को लेकर हुआ विवाद। लोहरदगा में दो पक्षों के बीच तनावपूर्ण स्थिति उत्पन्न हो गई। गाना बजाने को लेकर यह विवाद उत्पन्न हुआ था। घटना लोहरदगा जिले के कैरो थाना क्षेत्र की है। गांव में पुलिस बल की टीम तैनात है। जिले के कैरो थाना क्षेत्र के हनहट गांव में सोमवार की देर रात दो पक्षों में तनाव हो गया। घटना की सूचना मिलते ही पुलिस प्रशासन की टीम हरकत में आ गई। मौके पर पुलिस प्रशासन के वरीय पदाधिकारी को भेजा गया। गांव में पुलिस बल की तैनाती की गई है। दोनों पक्षों के साथ बैठक करते हुए स्थिति को सामान्य करने का प्रयास किया गया। एसपी हारिस बिन जमा ने घटना की पुष्टि की है। पंचायत समिति के प्रमुख उप प्रमुख की सीएम से गुहार, मांगा शत प्रतिशत अधिकार। राज्य के पंचायत प्रतिनिधियों ने झारखंड के सभी पंचायती समिति सदस्य, उप प्रमुख एवं प्रमुख की पंचायती राज अधिनियम में उल्लेखित अधिकारी शत प्रतिशत देने की मांग की है। इस संबंध में प्रदेश प्रमुख संघ की ओर से राज्य के मुख्यमंत्री Hemant Soren को एक ज्ञापन भी सौंपा गया है। मनरेगा में पूर्व की तरह वित्तीय शक्ति भी मांगा है। संघ ने स्पष्ट किया है कि मनरेगा में पहले पंचायत समिति को 30 प्रतिशत, जिला परिषद को 20 प्रतिशत व मुखिया को 50 फीसदी तक आयोजना का क्रियान्वयन करने और वित्तीय शक्ति प्रदान की गई थी। लेकिन पूर्व में भाजपा की सरकार आने के बाद जब रघुवीर दास मुख्यमंत्री बने तो उनके कार्यालय में 100 फीसदी वित्तीय अधिकार मुखिया को दे दिया गया। ऐसे में पंचायत समिति व जिला परिषद अधिकारी विहीन हो गए। झारखंड पुलिस कांस्टेबल भर्ती की आवेदन प्रक्रिया शुरू, लिंक हुआ एक्टिवेट। झारखंड पुलिस कांस्टेबल भर्ती के लिए आवेदन प्रक्रिया आज से शुरू हो गई है। जो लोग आवेदन करना चाहते हैं वो आधिकारिक वेबसाइट jssc.nic.in से आवेदन कर सकते हैं। आवेदन आज से शुरू हो गए हैं और 21 फरवरी तक आवेदन किए जा सकते हैं। आपको बता दें कि झारखंड पुलिस में कांस्टेबल के 4919 पदों पर भर्ती होनी है। आपको बता दें कि किसी कारणवश पहले आवेदन की प्रक्रिया को पहले स्थगित कर दिया गया था।
अब आवेदन का लिंक एक्टिवेट कर दिया गया है। आपको बता दें कि इस भर्ती के लिए दसवीं पास उम्मीदवार आवेदन कर सकते हैं। लंबे समय बाद राज्य में पुलिस कांस्टेबल की भर्ती निकली है। कांस्टेबल में चयन फिजिकल टेस्ट, मेडिकल टेस्ट और लिखित परीक्षा के जरिए होगा। इस भर्ती के जरिए राज्य के गृह, कारा एवं आपात प्रबंधन विभाग के तहत जिला इकाई के कांस्टेबल पदों पर नियुक्ति होगी। कुल वैकेंसी में रेगुलर के तीन हजार सात सौ निन्यानवे पद हैं और ब्लॉक लॉग में ग्यारह सौ बीस पद। आवेदन के बाद फीस भरने की अंतिम तिथि तेईस फरवरी है। फोटो व हस्ताक्षर अपलोड करने की अंतिम तिथि पच्चीस फरवरी है, जबकि आवेदन में संशोधन छब्बीस फरवरी से अट्ठाईस फरवरी के बीच कर सकेंगे। इस भर्ती में होमगार्ड अभ्यर्थियों को कोटा मिलेगा। इस भर्ती के लिए अट्ठारह से पच्चीस वर्ष अनारक्षित व ई डब्ल्यू एस के लिए उम्मीदवार आवेदन कर सकते हैं। वहीं अत्यंत पिछड़ा वर्ग पिछड़ा वर्ग को अधिकतम आयु सीमा में दो वर्ष की छूट मिलेगी। अधिकतम आयु सीमा की गणना एक अगस्त दो हज़ार उन्नीस से होगी, न्यूनतम की एक अगस्त दो हज़ार तेईस से होगी। अनारक्षित ई डब्ल्यू एस अत्यंत पिछड़ा वर्ग की महिलाओं को तीन वर्ष की छूट मिलेगी। एस एस सी एस टी पुरुष व महिलाओं को पाँच वर्ष की छूट मिलेगी। डायल एक सौ आठ सेवा, झारखंड में तेरह जिलों में इकतीस नई एम्बुलेंस की होगी तैनाती। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के तहत राज्य में डायल एक सौ आठ आपातकालीन सेवा के तहत एम्बुलेंस की तैनाती के आदेश दिए गए हैं। पुरानी कंपनी मैसर्स चिकित्सक हेल्थ केयर लिमिटेड की जगह पर अब सिकंदराबाद की नई company Messrs M R I E green health services Secunderabad संचालन कर रही है। पुरानी कंपनी चिकित्सक को दो दिन के अंदर सिविल सर्जन के नेतृत्व में एम्बुलेंस को मोटर यान निरीक्षक से जांच के बाद हैंडओवर टेक ओवर करने को कहा गया है। सबसे ज्यादा छह बोकारो जिले में, इसके बाद साहिबगंज में चार और रांची एम्बुलेंस सर्विस का लाभ घायलों, सामान्य मरीजों व प्रसूताओं को इमरजेंसी सेवा के तहत मिलेगा। राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने नेताजी सुभाष चंद्र बोस को दी श्रद्धांजलि। राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने मंगलवार तेईस जनवरी को महान स्वतंत्रता सेनानी नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती पर राज्य भवन में उनके चित्र पर माल्यार्पण कर उन्हें श्रद्धांजलि दी। सीएम Hemant Soren को ईडी ने फिर भेजा समन, सत्ताईस इकतीस जनवरी के बीच पेश होने को कहा। बीस जनवरी को साढ़े सात घंटे हुई थी पूछताछ। बीस जनवरी को सीएम Hemant Soren से पूछताछ के बाद ईडी एक बार फिर पूछताछ करेगी। ईडी की ओर से एक पत्र सीएम को भेजा गया है। इसमें ईडी ने सत्ताईस से इकतीस जनवरी के बीच समय और स्थल बताने को कहा है। सीएम से जमीन घोटाला मामले में ही पूछताछ होनी है। इससे पहले सीएम Hemant Soren से बीस जनवरी को पूछताछ हो चुकी है। इस दिन ईडी के अधिकारियों ने उनसे साढ़े सात घंटे पूछताछ की थी। हालांकि पूछताछ के बाद कार्यकर्ताओं को संबोधित करने के दौरान सीएम Hemant Soren ने यह बात कही थी कि मैंने सभी सवालों के जवाब दिए हैं, आगे भी अगर ईडी पूछताछ करना चाहती है तो वे जवाब देने को तैयार हैं। बीस जनवरी को पूछताछ के दौरान ईडी के अधिकारियों ने उनसे उनकी आमदनी के स्रोत के अतिरिक्त आयकर रिटर्न में दिए गए ब्यौरे से संबंधित सवाल किए थे। यह पूछताछ मुख्यतः डीएवी विरियातू के पीछे स्थित आठ दशमलव चार छह एकड़ जमीन से जुड़ी हुई थी। जानकारी के मुताबिक उक्त जमीन के अलावा दूसरे मामले से संबंधित सवाल भी पूछे गए थे। ईडी के अधिकारियों की ओर से तमाम सवालों पर सीएम के बयान दर्ज नहीं किए जा सकते थे, इसलिए इस पूछताछ को अधूरा माना गया। 20 जनवरी को ही ईडी ने फिर पूछताछ करने की बात कही थी, लेकिन तब समय नहीं दिया था। टाटा मोटर्स में स्थायी होंगे 600 से अधिक बाइसिक्स, जारी रहेगी पुत्र पुत्रियों की बहाली। टाटा मोटर्स में जमशेदपुर प्लांट में काम करने वाले बाइसिक्स और कर्मचारी पुत्रों के लिए बड़ी खुशखबरी सामने आई है। 600 से अधिक बाइसिक्स स्थायी होंगे, वहीं कर्मचारियों के पुत्र पुत्रियों की बहाली जारी रहेगी। प्रबंधन और यूनियन के बीच इस पर सहमति बन गई है। बताया गया है कि पहले चरण में 600 से ज्यादा बाइसिक्स स्थायी होंगे। टाटा मोटर्स वर्कर्स यूनियन के अध्यक्ष गुरमीत सिंह तोते और महामंत्री आर के सिंह, सलाहकार प्रवीण सिंह पिछले दो तीन दिन से टाटा मोटर्स के vice president Vishal Badshah, Jamshedpur plant के head Ravi Kulkarni, HR head Mohan Ganta सहित कंपनी के आला अधिकारियों के साथ लगातार बातचीत कर रहे थे। सोमवार को भी इन अधिकारियों ने रांची से वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए मीटिंग की। गिरिडीह में नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती पर स्कूली बच्चों ने निकाली प्रभात फेरी, सादर विधायक भी हुए शामिल। आजादी के महानायकों में से एक और तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा का नारा देने वाले आजाद हिंद फौज के संस्थापक नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती को लेकर मंगलवार को गिरिडीह में अगले सुबह प्रभात फेरी का आयोजन किया गया। शहर के अरगा घाट के शिशु निकेतन स्कूल और मकंदपुर रोड स्थित बंगाली गर्ल्स स्कूल से निकले इस प्रभात फेरी में कई स्कूली बच्चों ने हिस्सा लिया। दोनों स्कूल से निकले प्रभात फेरी में स्कूल के शिक्षकों के साथ बंगाली समाज के सदस्य भी शामिल हुए। प्रभात फेरी शहर भ्रमण करते हुए शहर के नेताजी चौक पहुंचा, जहां बच्चों द्वारा नेताजी के जयकारे लगाने के बाद नेताजी सुभाष चंद्र बोस के प्रतिमा पर माल्यार्पण किया गया। प्राण प्रतिष्ठा के दिन जन्मे 80 बच्चे, श्री राम पर होंगे सबके नाम। अयोध्या में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के दिन पूरे देश में हजारों माता-पिता ऐसा चाहते थे कि उनके बच्चे 20 जनवरी को ही जन्म लें। कई माता-पिता का कहना था कि यह, यह दिन बहुत शुभ है, इसलिए बच्चों का आगमन प्राण प्रतिष्ठा के दिन ही हो तो बेहतर है। इसलिए सिर्फ रांची में रिम्स और सादर सहित कई निजी अस्पतालों में करीब 80 बच्चों ने जन्म लिया। सबसे अधिक 28 बच्चे ने सादर अस्पताल में जन्म लिया, वहीं रिम्स में 20 बच्चों ने, सेंटेविटा में 6, हिलव्यू में 4 और मातृ जीवन में 4 सहित अन्य अस्पतालों में आम दिनों के मुताबिक अधिक संख्या में बच्चों ने जन्म लिया। रांची के civil surgeon doctor Prabhat Kumar ने बताया कि अन्य दिनों के मुकाबले अधिक संख्या में बच्चों ने जन्म लिया है। हर दिन सदर अस्पताल में 18 के करीब बच्चों का जन्म होता है।
झारखंड में मतदाता सूची जारी, चेक कीजिए नाम। भारत निर्वाचन आयोग के द्वारा पूर्व निर्धारित समय सारिणी के अनुरूप झारखंड राज्य अंतर्गत मतदाता सूची का अंतिम प्रकाशन कर दिया गया। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने बताया कि आज राज्य के सभी मतदाताओं केंद्रों में मतदान सूची का प्रकाशन किया गया है। उक्त मतदाता सूची निर्वाचन से जुड़े राज्य के महत्वपूर्ण कार्यालयों में भी मतदाताओं की देखने के लिए उपलब्ध है। लोग चाहें तो वे सीईओ झारखंड की वेबसाइट पर भी नव प्रकाशित मतदाता सूची को देख सकते हैं। सोमवार को जारी की गई सूची को लेकर मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी उन्हें राज्य के मतदाताओं की अपील की है कि वे अपना नाम इस अगत मतदाता सूची में जरूर चेक कर लें। किसी भी कारण यदि कोई विसंगति हुई हो तो इसे अलंबित अपनी बीएलओ या अपने संबंधित निर्वाचन निबंधन कार्यालय को सूचित करें। वे चाहें तो इसकी सूचना राज्य के मतदाता हेल्पलाइन सेंटर 1950 पर भी सूचित कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि राज्य के मतदाता उक्त सत्यापन कार्य के लिए वोटर पोर्टल या वोटर हेल्पलाइन ऐप का भी उपयोग कर सकते हैं। सीएम से पूछताछ के दौरान कैसे पहुंची सीआरपीएफ, जेएमएम का दावा, सीएम Hemant Soren को गिरफ्तार कर दिल्ली ले जाने की थी तैयारी। बीजेपी बोली, पुलिसिया ताकत न दिखाएं। 20 जनवरी को सीएम Hemant Soren से ईडी ने पूछताछ की। इस दौरान सीएम आवास के पास भारी तादाद में सीआरपीएफ जवानों के पहुंचने की घटना पर सियासत तेज हो गई। सीएमएम का दावा है कि सीएम Hemant Soren को गिरफ्तार करने की पूरी साजिश थी। पार्टी के महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने एक चैनल को दिए गए इंटरव्यू में कहा था कि एक विशेष विमान उस दिन एयरपोर्ट पर खड़ा था। प्लान यह था कि सीआरपीएफ को सीएम आवास में घुसकर Hemant Soren को दिल्ली ले जाया जाए और वहां गिरफ्तारी दिखा दी जाए। इधर बीजेपी ने कहा कि सरकार पुलिसिया ताकत दिखाकर केंद्रीय एजेंसियों को डराना चाहती है तो उन्हें भारी पड़ेगा, जबकि इस मुद्दे पर कांग्रेस कुछ भी कहने से बच रही है। सीएमएमओ ने राज्य सरकार के गृह विभाग और पुलिस मुख्यालय से पूछा है कि सीएमओ के पास प्रतिबंधित इलाके में 20 जनवरी को सीआरपीएफ जवानों की एंट्री कैसे हुई थी। मामले पर एफआईआर भी दर्ज हुई है। सीआरपीएफ आईजी कमांडेंट और जवानों पर एफआईआर, हथियार लेकर सीएम हाउस में जबरन घुसने की कोशिश का आरोप। रांची शहर अंचल अधिकारी मुंशी राम ने रविवार को गोंदा थाने में सीआरपीएफ के आईजी कमांडेंट और जवानों के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराई है। इन पर हथियार लेकर सीएम आवास में घुसने का प्रयास करने का आरोप है। एफआईआर में कहा गया है कि 20 जनवरी को ईडी द्वारा सीएम का बयान दर्ज किए जाने के दौरान विधि व्यवस्था बनाए रखने के लिए एलपीएनएल सहदेव चौक के पास उन्हें मजिस्ट्रेट तैनात किया गया था। दोपहर करीब ढाई बजे अचानक 10 बसों में सवार होकर सीआरपीएफ के जवान व अधिकारी वहां पहुंचे और सीएम आवास की ओर जाने का प्रयास करने लगे। बैरिकेडिंग के आने के जाने से रोका तो सीएम आवास में जाने के लिए आईजी व कमांडेंट के आदेश का हवाला देकर धक्का मुक्की करने लगे। इस दौरान थोड़ी देर के लिए विधि व्यवस्था की समस्या उत्पन्न हो गई। पुलिस के वरीय अधिकारियों द्वारा काफी मिन्नत करने के बाद वहां से सीआरपीएफ के जवान व अधिकारी हटे।
और मोहराबादी में जाकर जमा हो गए। धारा एक सौ चौवन लागू होने के बावजूद सीएम हाउस में घुसने का प्रयास किया। केस दर्ज होने के बाद पुलिस ने जांच शुरू कर दी है। झारखंड में बढ़ गए आठ दशमलव पाँच छह लाख वोटर, इक्कीस दशमलव छह सात लाख युवा पहली बार करेंगे मतदान। झारखंड के मतदाताओं की संख्या पिछले वर्ष के मुताबिक आठ लाख छप्पन हजार तीन सौ ग्यारह बढ़ी है। पाँच जनवरी 2023 को प्रकाशित मतदाता सूची की तुलना में मतदाताओं की संख्या में तीन दशमलव चार नौ प्रतिशत वृद्धि दर्ज की गई है। वर्ष 2024 की मतदाता सूची का अंतिम प्रकाशन करते हुए राज्य के मुख्य चुनाव पदाधिकारी के रवि कुमार ने बताया कि मतदाता सूची के अंतिम प्रकाशन के बावजूद नाम जोड़ने की प्रक्रिया जारी रहेगी। चुनाव की अधिसूची जारी करने तक मतदाता सूची में नाम दर्ज कराया जा सकता है। उन्होंने ज्यादा से ज्यादा संख्या में मतदाताओं को अपना सूची में दर्ज कराने की अपील की है।
झारखंड की और खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ हमारे चैनल news jharkhand पर। चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ बेल आइकन को प्रेस करें। नमस्कार।